नमस्कार everyone, welcome back to channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे क्वेश्चन के बारे में, एक ऐसे डाउट के बारे में जो हमें कॉमनली बहुत बार यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पूछा गया है। और वो क्वेश्चन ये है कि क्या XPS 30 या फिर XPS 10 में हम लोग बिना Pendrive के बैकअप चला सकते हैं या नहीं। तो आइए इस वीडियो में हम जानेंगे इसका आंसर। तो देखिए, यहाँ पर अगर हमें XPS 30 या XPS 10 या फिर किसी भी कीबोर्ड में अगर बैकअप को इंस्टॉल करना है तो ऐसा नहीं है कि आप you know किसी भी केबल से यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर पाएंगे। उसके लिए प्रॉपर आपको यूएसबी यानी कि Pendrive की ज़रूरत तो रहेगी। बात अब यहाँ पर यह आती है कि बैकअप इंस्टॉल करने के बाद, फॉर एन एग्जांपल यहाँ पर मैंने जो कीबोर्ड में मेरे को बैकअप चाहिए था मैंने इंस्टॉल कर दिया। इंस्टॉल करने के बाद क्या फिर भी मुझे Pendrive जो है कीबोर्ड में कंटिन्यू कनेक्ट करके रखना पड़ेगा? ऑडियंस का ये बहुत ज़्यादा कमेंट आया तो मैं उसके लिए ये डेडिकेटेडली वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए, एक बार अगर आपका बैकअप प्रॉपरली इंस्टॉल हो जाता है, इंस्टॉल होने के बाद एक बार चेक कर लीजिए आपका बैकअप प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद अगर आप अपनी Pendrive को यहाँ से डिसकनेक्ट भी कर लेते हैं फिर भी आपका जो बैकअप है वो यहाँ पर ही रहेगा, because जो बैकअप है आपने डायरेक्टली कीबोर्ड की जो इंटरनल मेमोरी है वहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। तो एट that particular time आपका जो बैकअप है वहाँ पर कीबोर्ड में ही रहेगा। मगर फॉर एन एग्जाम्पल अगर आपके मल्टीपल बैकअप है, एक ही Pendrive में अगर आपके चार पाँच या दस बैकअप अलग अलग है, तो ऐसा मत समझिएगा कि वो सारे बैकअप भी यहाँ पर कॉपी हो गए, because इसमें कोई भी कॉपी करने का ऑप्शन नहीं आता है। जो भी आप बैकअप इंस्टॉल करोगे वो कीबोर्ड में ही रहेगा। फिर उसके बाद अगर आप Pendrive निकाल दोगे तो भी वो जो हमारा बैकअप रहेगा कीबोर्ड में ही रहेगा। मगर जो दूसरे सारे बैकअप है वो आप यहाँ पर डायरेक्टली इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे बिना Pendrive के। उसके लिए आपको वापस से Pendrive कनेक्ट करनी रहेगी और उसके बाद आपको वापस से उसे सेम प्रोसेस से इंस्टॉल करना रहेगा। एंड सेम प्रोसेस हमारा XPS 30 में है एंड सेम प्रोसेस हमारा XPS 10 में भी है। तो I hope हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उनका जो ये डाउट था कि बैकअप को इंस्टॉल करने के बाद क्या Pendrive को कंटिन्यू कनेक्ट करके रखना ज़रूरी है कीबोर्ड में, तो आपको इसमें आंसर मिल गया होगा। बिल्कुल, अगर आप एक बार इंस्टॉल कर देते फिर आपको यहाँ पर कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से यहाँ पर मैं एक और चीज़ ऐड ऑन करना चाहूँगा। बैकअप ज़रूर से इंस्टॉल हो गया, मगर आपको लूप्स प्ले करने हैं। यहाँ से जो हमारे लूप्स वगैरह प्ले होते हैं, अगर आपको ये लूप्स वगैरह प्ले करने हैं तो वो यहाँ पर बिना Pendrive के नहीं चलेंगे। तो ये बात आप ज़रूर से कंसीडर करिएगा कि अगर आपको लूप्स प्ले करने हैं यहाँ पर तो उसके लिए आपको जो है वो Pendrive कंटिन्यू कीबोर्ड में कनेक्ट करके ही रखना पड़ेगा। मैंने सिर्फ यहाँ पर बैकअप का पॉइंट बताया कि बैकअप इंस्टॉल करने के बाद आप Pendrive को निकाल देंगे तो भी बैकअप तो कीबोर्ड में ही रहेगा जो इंस्टॉल किया हुआ है। लूप्स वगैरह प्ले करने तो उसके लिए आपको Pendrive कंटिन्यू कनेक्ट करके रखनी पड़ेगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा एंड ऑफकोर्स चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, stay tuned.